Hey moms and dad, welcome again to be a mom family. और आज का हमारा टॉपिक है diarrhea या फिर बच्चों में जो लूज़ मोशन हो जाते हैं उसको हम घर पे किस तरीके से ट्रीट करें और ये कौन कौन सी वजह होती है जिससे बच्चों में ये diarrhea की प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब लूज़ मोशन आना स्टार्ट हो जाते हैं, और कौन सा ये साइन होता है जब हमको इमीडिएटली अपने डॉक्टर के पास रन करना है। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे कि वो कौन कौन से कॉज हैं जिसकी वजह से बच्चों में diarrhea की प्रॉब्लम हो जाती है। तो सबसे पहली वजह है viral infection. Viral infection में मेन कॉज है रोटा वायरस का। वेल, इसका वैक्सीनेशन दो हज़ार छह से लगातार बच्चों में दिया जाता है, लेकिन आ, क्या होता है कभी कभी बच्चों में ये प्रॉब्लम हो जाती है। अगर बच्चे को वैक्सीन दिया जा चुका है तो उसमें ये प्रॉब्लम होती तो है कभी कभार, लेकिन वो रिकवर भी जल्दी हो जाती है। Next one is bacterial infection, जिसमें बेसिकली सैल्मोनेला, स्टैफिलोकोकस, शिगेला, कैम्फिलोबैक्टर और ई कोली, ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये बच्चों में मतलब किसी भी थ्रू अंदर चले जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चों में diarrhea होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Next point is antibiotics. और दस में से लगभग एक बच्चे को ये देखा जाता है कि उसमें स्टमक पेन है या फिर नोजिया है, मतलब ये वाले सिम्टम आ जाते हैं क्योंकि वो antibiotics ले रहे होते हैं। antibiotics क्या करते हैं, जो हमारे एक्चुअली हम लोग लेते किस लिए हैं कि वो बैड बैक्टीरिया को वो किल करें, लेकिन कभी कभी क्या होता है antibiotics जो होते हैं हमारे हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं उनको भी किल कर देते हैं और हमारे स्टमक को अपसेट कर देते हैं, जिसकी वजह से बच्चों में diarrhea होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Next point is food poisoning. Food poisoning भी एक बहुत बड़ी वजह होती है क्योंकि जब बच्चों को हम नया नया फूड इंट्रोड्यूस कराते हैं उस केस में कुछ फूड से बच्चों में एलर्जी हो जाती है, ठीक है, इस वजह से, या फिर मान लो हमने गर्मी के टाइम में बच्चों को ज्यादा फूड दे दिया, मतलब उसकी क्वांटिटी हमें धीरे धीरे देना चाहिए, बच्चों को कम क्वांटिटी में ज्यादा बार देना चाहिए, लेकिन हम एक साथ उसको अगर बच्चे को दे देते हैं तो उससे जो होता है diarrhea की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। Next cause is artificial juice. Artificial juice में आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं जो बच्चों के लिए हेल्दी नहीं होते हैं, इसीलिए हमको उसको अवॉइड करना चाहिए। एक्सेस क्वांटिटी में हम अपने बच्चों को जो जूस होते हैं आर्टिफिशियल उनको अवॉइड करें। Next cause is parasites. अक्सर आप देखते होंगे बच्चे जो होते हैं टॉयज यूज करते हैं, बच्चे स्क्रॉल करते हैं, हर चीज को अपने मुंह में लेना चाहते हैं, वो टॉयज हो या कोई भी चीज नीचे होती है उसको अक्सर अपने मुंह में ले जाना चाहते हैं। इससे क्या होता है, जो बहुत सारे parasites होते हैं बच्चों के हाथ के थ्रू मतलब मुंह में चले जाते हैं, जिससे क्या होता है हमारे बच्चों का स्टमक जो होता है वो अपसेट हो जाता है और हमारे बच्चे को diarrhea हो जाता है, कभी कभी वॉमिटिंग हो जाती है। तो इसके लिए हमें प्रिकॉशन आपको पता ही है कि ध्यान रखना है, बहुत फ्रिक्वेंटली जो है अपने बच्चों के हाथों को धुलते रहना है।
तो अब हम बात कर लेते हैं कि वो क्या Treatment है, वो क्या home remedies है जिससे हम अपने बच्चे को घर पे ही आ, मतलब diarrhea का Treatment स्टार्ट कर दें इनिशियली, जैसे ही हमको कुछ सिम्टम दिखाई दें। Well, U S Food and Drug Administrator जो diarrhea की मेडिसिन्स होती हैं उसको अप्रूव नहीं करता है कि आप उनको अपने बेबीज को दें। तो इसीलिए ये कोशिश करें कि जैसे ही कुछ सिम्टम आपको diarrhea के नजर आए तो आप अपने बच्चे को home remedies देना स्टार्ट कर दें। सबसे पहले आपको offer करना है बहुत सारा लिक्विड। अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा कम कम क्वांटिटी में, उसको अगर छः महीने से ऊपर है तो आप उसको water दें, ठीक है। उसके साथ साथ breastmilk frequently दें, फार्मूला मिल्क दें, लेकिन अगर आपका डॉक्टर उसको मना कर देते हैं तो आप उसको अवॉइड करें। उसके साथ साथ आप O R S भी दे सकते हैं। Point number two is feed yogurt. Yogurt में लैक्टोबैसिलस जो एसेंशियल बैक्टीरियम इंटेस्टाइन के लिए होता है वो होता है रिच क्वांटिटी में। जब आप अपने बेबी को योगर्ट देते हैं तो वो इसको रिस्टोर करता है, जिसकी वजह से जो diarrhea की प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाती है। वेल, आप ध्यान रखिए जब भी अपने बेबी को योगर्ट दें तो वो घर का बना हुआ होना चाहिए, उसमें कोई आ, मतलब स्वीटनर नहीं होना चाहिए, मीठा या फिर नमकीन नहीं देना है, बस सिंपल सादा सा दही अपने बच्चे को देना है। Next point is well balanced meal. अपने बच्चे को मतलब अगर छः महीने से ऊपर है आपका बेबी तो उसको आप फूड देना स्टार्ट कर देते हैं, एप्पल प्यूरी, banana प्यूरी या वेजिटेबल प्यूरी। या आपको लगता है कोई किसी वेजिटेबल से अगर उसको बच्चे को फूड एलर्जी हो रही है तो उसको अवॉइड करें। उसके साथ साथ आप ब्रेड है, सीरियल्स हैं, आप योगर्ट है, ठीक है, बहुत सारी जो फूड आइटम जो आप बना के दे रहे हो, pasta है या फिर ग्रीसी फूड है, ये आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। oatmeal आप दे सकते हैं, दाल का पानी आप दे सकते हैं, moong dal kitchdi बना के दे सकते हो। मतलब वो चीज़ दें जो आपके बच्चे के लिए, जैसे कि हम लोग को अगर कभी भी diarrhea हो जाता है, वॉमिट हो जाती है, तो हम अपने डाइट को बड़ा बैलेंस कर लेते हैं ताकि हैवी जो डाइट नहीं लेते हैं, तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में अपने बच्चे को बैलेंस डाइट दें जिससे आपके बेबी की ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। Next point is avoid sugary drinks. बच्चों को जैसे मैंने आपको बताया आर्टिफिशियल ड्रिंक्स नहीं देनी, आर्टिफिशियल स्वीटनर नहीं देने हैं या जूस नहीं देने हैं, can juice नहीं देने हैं। आपको अगर अपने बच्चे को देना है तो होममेड आप जूस विदाउट शुगर आप दे सकते हैं। Next point is self medication नहीं करना है, मतलब घर पे ही कोई भी मेडिसिन आप उठा के अपने बच्चे को नहीं दीजिए। क्यों? क्योंकि बहुत ही हार्मफुल है। प्रॉपर अगर आप अपने बच्चे को डॉक्टर के पास ले जा रहे हो तो वहां जाइए, उसके अकॉर्डिंग आप उसको फॉलो करिए।
खुद भी अपने डॉक्टर मत बन जाइए, ये बहुत ही डेंजरस होता है आपके बेबी के लिए। Next point is O R S. O R S मतलब आप देखेंगे कोई भी आपको बोलेगा कि आपके बच्चे को अगर diarrhea है, उल्टी बार बार हो रही है, तो उसको ओ आर एस पिलाओ। इससे बच्चे में जो बॉडी में पानी की कमी हो गई है, मतलब वो डिहाइड्रेट हो रहा है क्योंकि उसको पूप आ रहा है, वॉमिट हो रही है, तो उससे पानी की कमी हो जा रही है और मिनरल जो इलेक्ट्रोलाइट्स मिनरल है उसकी भी कमी हो रही है, तो ये उन सब चीज़ों को फुलफिल करता है। ओ आर एस आप घर पे भी बना सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं क्या क्या प्रिवेंशन हमको करनी है। वेल, सबसे पहले अपने किचन के इक्विपमेंट को साफ करना है, जो भी आप बना रहे हो बहुत हाइजीनिकली बनाना है। नेक्स्ट पॉइंट is, बनाने से कोई भी चीज़ आप प्रिपेयर कर रहे हो तो अपने हाथों को अच्छे से वॉश कर लें। उसके साथ साथ आप अपने बच्चे को कुछ टाइम के लिए, लगभग अड़तालीस आवर्स के लिए पार्क में, या फिर अगर वो बार बार क्रॉल कर रहा है, बाहर जा रहा है, टॉयज मुंह में ले रहा है, तो उसको बहुत ध्यान रखने की जरूरत है। उन टॉयज को अच्छे से वॉश करें, एंटी बैक्टीरियल सोप से अपने हाथों को वॉश करें, अपने बेबी के हाथों को वॉश करें, जिससे वो अगर मुंह में ले जाए तो उससे कोई प्रॉब्लम ना हो। वेल, अब हम बात कर लेते हैं कि कौन सी कंडीशन ऐसी आ जाती है जब आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर के पास जाना है। आपको घर पे कुछ नहीं करना है, फौरन अपने डॉक्टर के पास एकदम दौड़ के जाना है। वेल, सबसे पहली चीज, अगर आपका बच्चा तीन महीने से छोटा है तो आपको अपने आप कुछ नहीं करना है। फौरन इस तरीके के सिम्टम हो रहे हैं, diarrhea हो रहा है, बार बार उसको पॉटी आ रही है, पूप आ रहा है, बहुत ज्यादा बहुत लिक्विड ही आ रहा है, वॉमिट हो जा रही है, तो फौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। किसी भी साइट पे जाके, कहीं भी जाके कुछ भी अपना दिमाग ना लगाएं। तीन महीने से ऊपर है और कुछ लग रहा है आपको कि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, तो भी फौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। बेबी के स्टूल में, मतलब पूप में अगर ब्लड दिख रहा है आपको, तो फौरन डॉक्टर के पास जाएं। इसके साथ साथ आ, मतलब पॉटी के साथ साथ उल्टी भी हो रही है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। इसके साथ साथ बच्चे को फीवर हो रहा है, ठीक है, बुखार आए जा रहा है diarrhea के साथ साथ, मतलब आ, मतलब पॉटी भी हो रही है, वॉमिट भी हो रही है और आपके बेबी के फीवर भी हो रहा है, तो घर पे वेट ना करें, फौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। उसके साथ साथ आपके बच्चे के कुछ सिम्टम, जैसे मुंह एकदम ड्राई हो रहा है, या फिर उसका एब्डोमिनल पेन हो रहा है, या फिर बच्चे मतलब डिहाइड्रेट हो रहे हैं, बहुत ज्यादा वीकनेस है, आपको लग रहा है बहुत ज्यादा वीक हो रहे हैं, बिल्कुल चल भी रहे हैं लेकिन वो ठीक से चल भी नहीं पा रहे हैं, या फिर बच्चों में मतलब रो रहे हैं लेकिन आंसू नहीं आ रहे हैं। उसके साथ साथ बच्चों का मुंह जो होता है एकदम ड्राई हो रहा है, या फिर बच्चों में मतलब आपके बच्चे का जो नेपी है वो छह घंटे में भी गीली नहीं हो रही है, उसको यूरिन फ्रिक्वेंटली पास नहीं हो रहा है, तो ये सारे सिम्टम है जो आपने अपने बच्चे को डॉक्टर के पास इमीडिएटली ले जाना है। I hope ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर रही हो तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब बटन के पास में एक बेल आइकन होता है उसको हिट करें, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है तो उसको आप जो है इस चैनल के थ्रू आपको वो सारी इंफॉर्मेशन बहुत जल्दी मिलती रहे। Then be healthy, be safe, have a good day, bye bye.